Guys, government of Uttar Pradesh में मेडिकल यूनिवर्सिटी में वैकेंसीज आई है। जो ये वैकेंसीज निकल के आई है ये नर्सिंग ऑफिसर की वैकेंसीज आई है और आज हम इस वीडियो में इसके डिटेल्ड सिलेबस के बारे में डिस्कस करेंगे। इसका सिलेबस क्या रहेगा, कितने क्वेश्चन यहाँ पे किस टॉपिक के आएंगे, सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रहेगा। सबसे पहले हम बात करेंगे इसका सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रहेगा। गाइस, इसमें आपको ओनली रिटन एग्जाम देना है और रिटन एग्जाम के बाद यहाँ पे आपका सिलेक्शन हो जाएगा। जो फर्दर प्रोसेस गवर्नमेंट का रहता है वो तो करेगी, लेकिन बेस्ड ऑन रिटन एग्जाम आपका यहाँ पे फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा। अब हम यहाँ पे बात करेंगे आपके रिटन टेस्ट के बारे में। जो आपका रिटन टेस्ट है उसमें दो सौ एम सी क्यू क्वेश्चन आएंगे और गाइज एक क्वेश्चन के चार ऑप्शन होंगे। जो भी ऑप्शन आपको सही लगता है उस पर आप क्लिक कर सकते हो। सी बी टी आपका एग्जाम होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट आपका लिया जाएगा। ठीक है, जो एक क्वेश्चन है वो तीन नंबर को कैरी करेगा। It means यहाँ पे छह सौ मार्क्स का आपका एग्जाम होगा। एग्जाम को पूरा करने के लिए आपको तीन घंटे का टाइम मिलेगा, लेकिन नेगेटिव मार्किंग बहुत सॉलिड है, one by three point three three negative marking है। मीन्स तीन क्वेश्चन अगर आप गलत करते हो तो एक नंबर यहाँ पे आपका एक क्वेश्चन काट लिया जाएगा। सेम ही यहाँ पे है, अगर आप यहाँ पे सिक्स नंबर का गलत करते हो तो दो नंबर यहाँ पे आपका काट लिया जाएगा। तो सेम ही वन बाई थ्री यहाँ पे दोनों में ही नेगेटिव मार्किंग, जैसे कि दोनों पैटर्न से मैंने आपको बताया तो वैसे नेगेटिव मार्किंग यहाँ पे रहेगी। ठीक है, यहाँ तक क्लियर हुआ। हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में आपका क्वेश्चन पेपर आएगा। जिस लैंग्वेज में आपको करना है वैसे आप कर सकते हो। लेकिन जो थर्टी क्वेश्चन है वो जनरल सिलेबस के रहेंगे, जो सभी गवर्नमेंट जो रिक्रूटमेंट आती है उन एग्जाम में होते हैं। Group D and group C की जो रिक्रूटमेंट आती है उनसे रिलेटेड यहाँ पे आपका सिलेबस होगा। लेकिन जो वन सेवेंटी क्वेश्चन होंगे उसका जो सिलेबस होगा वो नर्सिंग सब्जेक्ट का होगा। अगर आपने नर्सिंग से बी एस सी किया है, डिप्लोमा वाइपरी से आपने किया है तो यहाँ पे उससे रिलेटेड ही क्वेश्चन आएंगे। लेकिन एग्जाम में मिनिमम क्वालिफाई मार्क्स भी रखे गए हैं। जनरल वालों को यहाँ पे और ओ बी सी वालों को और ई डब्ल्यू एस वाले को चालीस परसेंटेज नंबर लेके आने हैं। बाकी जो अदर कैटेगरी है S T S C and in तीन कैटेगरी को छोड़ के इसमें पैंतीस परसेंटेज नंबर आपको क्वालिफाइंग नंबर लेके आने हैं। इसके बाद आपकी मेरिट लिस्ट बनेगी। आपको इवन इवन आपको यहाँ पे क्वालिफाइंग भी तो लेके आने हैं, लेकिन यहाँ पे जो है आपको हाई स्कोर नंबर भी लेके आने हैं, जब भी आपका इसमें सिलेक्शन होगा। बात करेंगे सिलेबस की। गाइस, जो मैंने बताया जनरल सिलेबस उसकी बात करेंगे। जनरल इंग्लिश के टेन क्वेश्चन आएंगे और यहाँ पे general knowledge and general awareness के टेन क्वेश्चन आएंगे और रीजनिंग एंड मैथ के टेन क्वेश्चन आएंगे। ये पार्ट आप छोड़ सकते हो, लेकिन आप जो है करंट की चार पाँच महीने की पढ़ लेना तो एक दो क्वेश्चन मिल जाएगा। बाकी ये जो क्वेश्चन है यहाँ पे ये टाइम टेकन वाले क्वेश्चन है। इसमें गाइज कुछ भी वो पूछ सकता है, आपको दो साल पहले का पूछ सकता है या पाँच साल पहले का पूछ सकता है या करंट का पूछ सकता है। तो इसमें माइंड को यूज करने की कोई जरूरत नहीं है। आपको यहाँ पे फोकस करना है अपना मेन जो कोर सिलेबस ऑफ इसका है, मतलब वन सेवेंटी क्वेश्चन पर आपको फोकस करना है। अगर ये आपने सही कर दी तो आपका सिलेक्शन कोई नहीं रोक सकता। इसकी जो मेरिट लिस्ट लगेगी करीबन करीबन डेढ़ सौ नंबर पे इसकी मेरिट लिस्ट लग जाएगी, आपका जो सेफ स्कोर रहेगा। बाकी आगे हम डिस्कस करते चलेंगे। ठीक है, यहाँ तक क्लियर हुआ। रीजनिंग और मैथ आप सॉलिड कर लेना, दस में से आठ नंबर का कर लेना।
इंग्लिश भी आप दस में से आठ की कर लेना, तो कहीं ना कहीं एक्यूरेसी यहाँ पे मेंटेन होती रहेगी। नर्सिंग सिलेबस के बारे में बात करेंगे। देखो एनाटॉमी के क्वेश्चन आएंगे, साइकोलॉजी के क्वेश्चन आएंगे, माइक्रोबायोलॉजी के क्वेश्चन आएंगे और बायोमेट्रिक के क्वेश्चन, यानी जो तीन चार सब्जेक्ट है इनके फिफ्टीन क्वेश्चन आएंगे। हो सकता है एनाटॉमी से दो आए, साइकोलॉजी से पांच आए, माइक्रोबायोलॉजी से सात आए, ऐसे करके यहाँ पे क्वेश्चन आएंगे। लेकिन आपको ये सभी पढ़ने हैं, सभी से फिफ्टीन क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। साइकोलॉजी एंड सोशियोलॉजी से यहाँ पे आपको फिफ्टीन क्वेश्चन मिलेंगे। यहाँ पे कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग से भी फिफ्टीन क्वेश्चन आपको मिलेंगे, ठीक है guys. Nutrition health education and communication skill से फिफ्टीन क्वेश्चन आपको मिलेंगे। मेडिकल सर्जिकल नर्सिंग से भी आपको फिफ्टीन क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। मेंटल हेल्थ नर्सिंग से भी आपको फिफ्टीन क्वेश्चन मिलेंगे। एंड मिडवाइफरी एंड गायनोकोलॉजिकल और नर्सिंग से भी यहाँ पे फिफ्टीन क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। और नर्सिंग एजुकेशन एंड रिसर्च से भी फिफ्टीन क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। प्रोफेशनल ट्रेंड्स एंड नर्सिंग administration से और वार्ड मैनेजमेंट से भी आपको फिफ्टीन क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। Fundamentals of nursing and first aid से भी यहाँ पे ट्वेंटी क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। इस टाइप के यहाँ पे क्वेश्चन आएंगे जो मैंने अभी सिलेबस को बताया है। सो गाइज आप थोड़ा ध्यान से क्वेश्चन पेपर करना, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग बहुत सॉलिड नेगेटिव मार्किंग है, ये कम नेगेटिव मार्किंग नहीं है, ये बहुत हायर एग्जाम में नेगेटिव मार्किंग आती है। फिर भी आपको कोई डाउट रहता है तो आप कमेंट्स कर सकते हो। Thank you.